Nai Subah के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी website W W W dot Nai Subah dot org N A I S U B A H dot O R G.
अस्सलामुअलैकुम। Nai Subah के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के ऑडियो लर्निंग ट्यूटोरियल्स में खुश आमदीद। मैं हूं सना नज़ीर।
आज हम बनाएंगे दाल, चावल और सलाद। दाल बनाने के लिए जो अज्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं। दाल मूंग एक कप, दाल मसूर एक कप, कुटी लाल मिर्च एक टेबलस्पून, पिसी हल्दी हाफ टी स्पून, एक प्याज दरमियाने साइज़ की बारीक कटी हुई, लहसुन का पेस्ट एक टीस्पून, नमक एक टीस्पून या हस्ब ज़ायका। अब अज्जा भगार के लिए साबित लहसुन के जवे दस से बारह अदद बारीक स्लाइस किए हुए, ज़ीरा वन टीस्पून, कड़ी पत्ता दस से बारह पत्ते, कुकिंग ऑयल चार से पाँच टेबलस्पून। अज्जा चावल के लिए चावल आधा किलो, नमक दो टेबलस्पून, ज़ीरा one teaspoon, cooking oil four tablespoon. अज्जा सलाद के लिए प्याज दो दरमियाने साइज़ की बारीक कटी हुई, टमाटर दो अदद दरमियाने साइज़ के बारीक कटे हुए, खीरा एक अदद बारीक कटा हुआ, नमक एक चुटकी, आधे लीमू का रस। तरकीब दाल के लिए सबसे पहले दोनों दालों को साफ करके अच्छी तरह धो लें। अब दाल को एक पतीली में डालें और तीन से चार ग्लास पानी डालकर उबालने के लिए रख दें। अब इसमें बारीक कटी हुई प्याज, लहसुन का पेस्ट और मसाला शामिल करें और दस मिनट तक तेज़ आंच पर उबलने दें। जब दाल उबल जाए तो आंच धीमी कर लें। पंद्रह मिनट तक दाल को धीमी आंच पर पकने दें और वक्फे वक्फे से चमचा चलाते रहें। जब दाल अच्छे से गल जाए तो इसे दाल घोटना की मदद से अच्छी तरह घोट लें और अगर आपको दाल पतली करनी हो तो इसमें मज़ीद पानी ऐड कर लें और अगर गाढ़ी करनी हो तो इसे मज़ीद पकने दें। अब दाल को चूल्हे पर से हटा लें और फ्राई पैन में तीन से चार टेबलस्पून ऑयल गरम करने रख दें। फिर इसमें लहसुन डालें और इसे ब्राउन कर लें। चूल्हा बंद कर दें और इसी टाइम इसमें ज़ीरा और कड़ी पत्ता डालकर अच्छी तरह चमचे की मदद से मिक्स कर लें। अब भगार तैयार है, इसे दाल में शामिल कर दें। चावल पकाने की तरकीब। सबसे पहले चावल को चुनकर अच्छी तरह साफ कर लें और साफ पानी में भिगो दें। अब एक खुले मुंह की पतीली लें और चार से पाँच टेबलस्पून कुकिंग ऑयल के ऐड करें। जब तेल गरम हो जाए तो इसमें ज़ीरा डाल दें।
और इसमें तीन ग्लास पानी के शामिल कर दें। जब पानी में उबाल आ जाए तो इसमें दो टेबलस्पून नमक के शामिल करें और भीगे हुए चावल शामिल करके चमचे की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर दें। इसे पाँच मिनट तक तेज़ आंच पर ही पकने दें। जब दोबारा पानी में उबाल आ जाए तो आंच मीडियम कर दें और चावल का पानी खुश्क होने का इंतज़ार करें। जब चावलों का पानी खुश्क हो जाए तो चावल की पतीली के ढकने को टॉवल या कपड़े की मदद से कवर करें और इसे पतीले के ऊपर अच्छी तरह फिक्स कर दें और आंच धीमी करके पंद्रह मिनट तक दम पर रख दें। तरकीब सलाद के लिए कटी हुई प्याज को पानी में भिगो दें ताकि इसकी तेज़ाबियत ख़त्म हो जाए। अब बारीक कटे हुए टमाटर और बारीक कटे हुए खीरे को एक बाउल में डालें और छन्नी की मदद से प्याज को छान कर इस बाउल में शामिल कर दें। फिर इसमें एक चुटकी नमक ऐड करें और आधे लीमू का रस शामिल करके इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें। मज़ेदार दाल चावल और सलाद तैयार है।
आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नई recipe के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
ये मालूमाती मवाद Nai Subah की जानिब से पेश किया गया। अपनी आरा के इजहार के लिए कमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए राब्ते के ज़राए इस्तेमाल कीजिए।